रिक्वेस्ट ऐसी है, temperature day by day increase हो रहा है। हम भी दोस्तों 38 39 डिग्री में शूट करते हैं। ऐसे बढ़ते टेम्परेचर में आपके घर पर कोई स्विगी, जोमेटो, कोरियर वाला आप ही का पार्सल लेके अगर आता है ना, एक बार उसे एक ग्लास पानी ज़रूर पूछिए दोस्तों। बहुत ज़रूरी है ये चीज़ करना, क्योंकि वो जो आ रहे हैं वो हमारा ही सामान लेके आ रहे हैं और ऐसे टेम्परेचर में वो जब आ रहे हैं तो हमारी ड्यूटी बनती है उनको एक गिलास पानी ज़रूर पूछिए। ऐसा करने से आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। एक बार करके देखिए, तभी आप जानेंगे कि मैं ये क्या चीज़ बोल रहा हूँ। जस्ट एक दिल में थॉट आया था, एक रिक्वेस्ट करनी थी आपको, क्योंकि जब आप देखते हैं ना इतने टेम्परेचर में जब आप खुद नहीं घूम सकते हैं और कोई सामने वाला आपके लिए आपके प्रोडक्ट्स लेके कुछ भी लेके आता है ना, तो उसे एक thank you ज़रूर बोलिए और एक गिलास पानी ज़रूर पूछिए। ड्राइव सेफली एंड Toyota HYRYDER काफ़ी सारी देखी है आपने, इसके मॉडिफिकेशन भी काफ़ी सारी देखी है आपने, लेकिन यही हाई राइडर जब अपग्रेड होती है ना ग्रैंड राइडर में, तो उसकी कुछ बात ही कुछ और रहती है। तो मैं प्राउडली आप लोगों के सामने प्रेजेंट करना चाहता हूं Toyota Grand Raider. Grand Raider possibly कब है? जब इसके अंदर 18 इंचेस के diamond cut alloy wheel install होते हैं। दोस्तों 18 इंचेस के साथ गाड़ी का कलर है ब्लैक और 18 इंच जब एलॉय व्हील लगते हैं ना, इसका लुक, इसका स्टैंड आउट कुछ अलग ही है दोस्तों। और ये जो एलॉय व्हील्स हैं ये परफॉर्मेंस एलॉय व्हील है। और ये वीडियो के साथ मैं Toyota HYRYDER का वीडियो भी मर्ज करने वाला हूं, जिसमें मैंने 17 इंचेस के एलॉय व्हील इंस्टॉल किए हैं, लेकिन लुक ऑफ द कार ये ही एलॉय व्हील के साथ आता है। डोर वाइजर्स हमने इंस्टॉल किया है, लोअर विंडो गार्निश इंस्टॉल की हुई है, रूफ रेल्स भी हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल की हुई है दोस्तों। लेकिन अब आएंगे the wow factor of the car में। वाव फैक्टर बनता है इंटीरियर से, और interior by the Vig Auto वो हर वक्त कमाल का रहता है। कमाल ऐसा है ये कार के अंदर जो डोर ट्रिम्स हैं दोस्तों, इसकी फिटमेंट फिनिशिंग तो देखिए कि हम किस तरीके से डोर की लेदर रैपिंग करते हैं। एक एक हमारा स्टिचिंग वर्क, एजिंग वर्क जो मैं हर वक्त बताता हूं, क्योंकि ये कलाकारी है हमारी। जो इंटीरियर स्टाइलिंग किट है वो भी हमने कार्बन फिनिश की इंस्टॉल की है, कुछ डिफरेंट। हर वक्त मेरी हाई ग्लॉस ब्लैक कलर की रहती है, लेकिन ये कार में कुछ हमें डिफरेंट करना था। और ये interior styling kit carbon finish की आपको किस तरीके से लगी है मुझे ज़रूर बताना। एक एक हमारी रियर सीट की आर्मरेस्ट की फिटमेंट फिनिशिंग आप चेकआउट कर सकते हैं, विद द सेंटर परफोरेशन के साथ हमने इंस्टॉल किया हुआ है। फ्रंट में भी आएंगे डोर की लेदर रैपिंग, स्टिचिंग वर्क, और जो आइस पर्ल कलर है, ब्लैक कलर की कार है, जो ये पॉजिटिव वाइब आ रही है ना ये कलर में, इसकी कुछ बात ही कुछ और है। और जो interior styling kit again up and down carbon finish की आप चेकआउट कर सकते हैं। द इन्फिनिटी स्पोर्ट स्टेयरिंग भी हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल किया है, क्योंकि अगर एक लग्जूरियस बनाता है ना दोस्तों, तो एक स्टेयरिंग बनाती है हर वक्त। सीट कवर की fitment, finishing, cross stitch pattern है, विद द सेंटर परफोरेशन के साथ है। एक एक बकेटिंग भी आप हमारी चेकआउट। डैशबोर्ड की लेदर रैपिंग और स्टिचिंग वर्क, एसी के जो वेंट्स हैं और डैशबोर्ड की जो ट्रिम्स हैं उसे भी हमने कार्बन फिनिश का किया हुआ है। एक एक लेग पैड एरिया भी आप चेकआउट कर सकते हैं। अगेन जो लोअर एसी के वेंट्स भी हैं वो भी आप देख सकते हैं। प्लेयर हमने 10.1 इंच का ओंक्यो का इंस्टॉल किया हुआ है दोस्तों। सुपर क्वालिटी है, सुपर परफॉर्मेंस है और क्या आउटपुट है, कोई एम्पलीफायर वगैरह हमने इंस्टॉल किया ही नहीं है। वायरलेस एप्पल कारप्ले के साथ है, एचडी कैमरे के साथ है। चारों डोर्स में हमने प्रीमियम डैम्पिंग और पाइनियर के कंपोनेंट हमने इंस्टॉल किए हुए हैं।
लेकिन अगेन सीट कवर की फिट फिनिशिंग किस तरीके से हम इंस्टॉल करते हैं बताना ज़रूरी है। और जो infinity sports steering up down और ये एक एक मोल्ड जो आप देखते हो, ये असली कलाकारी है जो हर वक्त हम आप तक प्रेजेंट करते हैं, क्योंकि ये वाव फैक्टर है, इसे हम छूते हैं हर वक्त और ये तो अल्टीमेट होना ही होना है, क्योंकि रेगुलर जो स्टेयरिंग में है उसमें ब्लूटूथ के स्विचेस वगैरह नहीं लग के आते हैं। यूएसबी पोर्ट्स भी हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल किया हुआ है, गियर नॉब भी हमने चेंज की हुई है। ग्रैंड राइडर आप लोगों के सामने है और जो ब्लैक कलर है कार का, इसमें जब 18 इंच लग जाते हैं ना तो उसकी कुछ बात ही कुछ और है। Toyota Hyryder with the luxurious interior आज आप लोगों के सामने हम प्रेजेंट करते हैं। The outer profile of the car में हमने 17 इंचेस के एलॉय व्हील इंस्टॉल किए हैं। ये एस वेरिएंट है, ये कार में एलॉय व्हील नहीं लग के आते हैं। एक हर वक्त मैं जो आप लोगों को सजेशन देता हूँ, एक एलॉय व्हील कितना बड़ा मेजर रोल प्ले करते हैं लुक और stand out of the car के लिए। कस्टमर की रिक्वायरमेंट थी एलॉय व्हील लगेंगे तो यही लगेंगे, नहीं तो मेरी फर्स्ट चॉइस उनकी थी 18 इंचेस के, सेकंड चॉइस थी ये वाली चीज़ के लिए। मैंने सर जो आपको पसंद है वो वाले लगा लीजिए। मैंने बोला बहुत टाइम से हमने 17 इंच का वीडियो भी नहीं बनाया, तो मैंने बोला चलो आज 17 इंच लगा देते हैं। फ्रंट में हाई पावर एलईडीज हमने इंस्टॉल की हुई है। लेकिन अब आएंगे द लग्जूरियस इंटीरियर में, wow factor of the car में। Interior by the VIG Auto वो हर वक्त एक नेक्स्ट लेवल रहता है। द डुअल टोन कॉम्बिनेशन हमने इंटीरियर में किया है, बेज एंड ब्लैक। एक एक हमारी थ्रेडिंग और जो स्टिचिंग वर्क है आप चेकआउट कर सकते हैं कि हम लेदर वर्क किस तरीके से करते हैं, तरीका क्या है हमारा काम करने का, एक एक स्टिचिंग वर्क किस तरीके से करते हैं वो भी आप चेकआउट करते हैं। सेम कलर की मैट्स भी हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल की हुई है। द डायमंड स्टिच मैट्स आती है ब्लैक एंड बेज कलर की। द फ्रंट डोर्स की अगेन लेदर रैपिंग जो डुअल टोन कॉम्बिनेशन है, ये एक मैं हर वक्त बोलता हूं, ये कलर एक पॉजिटिव ऑरा है कार के लिए। कार का कलर जो मर्जी रहे, लेकिन ये डुअल टोन कॉम्बिनेशन हमने इंस्टॉल कर दिया ना, इसकी कुछ बात ही कुछ और रहती है। सीट कवर का the diamond stitch pattern with the centre perforation के साथ हमने इंस्टॉल किया हुआ है। द किंग प्रीमियम लेदर है। एक एक फिटमेंट, फिनिशिंग, बकेटिंग आप चेकआउट कर सकते हैं। डैशबोर्ड की जो कलाकारी है वो भी तो आप लोगों को बताएंगे कि हम किस तरीके से करते हैं, एक एक स्टिचिंग वर्क, थ्रेड वर्क किस तरीके से करते हैं, लेग पैड का एरिया किस तरीके से फिट करते हैं, स्टिचिंग वर्क हमारी कैसी है, मैट्स की फिनिशिंग आप चेकआउट कर सकते हैं। एक एक सीट कवर की bucketing with the centre perforation के साथ, स्टेयरिंग का लेदर रैप हमने किया हुआ है। मैंने जैसे कि बोला, एक aesthetic look with the luxurious interior, कुछ भी एक्स्ट्रा ना ओवर अंडर मॉडिफिकेशन नहीं है। इंटीरियर में क्या चीज़ चाहिए, एक लग्जूरियस चाहिए, वो भी बेज कलर हमने सजेशन दिया सर को, आप लोगों के सामने है। तो आज एक दिल था Toyota HYRYDER का भी वीडियो बनाने के लिए विद द इंटीरियर जो बेज कलर का हमने किया हुआ है। ओनर हमारे साथ हैं ग्रैंड राइडर के, क्योंकि ब्लैक कलर की कार में जो 18 इंचेस के एलॉय व्हील और जो लग्जूरियस इंटीरियर, इसको बोलते हैं लग्जूरियस इंटीरियर और कलाकारी जो मैं हर वक्त बोलता हूँ। मिस्टर रोहित हमारे साथ हैं। रोहित का कैसा रहा एक्सपीरियंस बिफोर एंड आफ्टर का? रोहित कैसा रहा?
एक्चुअली मैं आया था तभी बहुत कन्फ्यूजन था मुझे। uh, लेकिन तनवीर भाई ने बोला कि हमारे ऊपर सब छोड़ दो। तो जैसे उन्होंने कहा कमिटमेंट किया एज it is और मेरे एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा गाड़ी अच्छी बनाई है। और उन्होंने मेरा टेस्ट जैसे मैं आया वैसे ही समझ लिया था कि मुझे क्या चाहिए और ही उनको पता है कि कस्टमर का नीड क्या है। तो thank you so much Tanveer भाई।
Thank you Rohit, thank you so much.
and uh, मैं डेफिनेटली सबको रिकमेंड करूँगा आपका काम।
Thank you Rohit, thank you so much. अभी है ना तेरा वीडियो जाने के बाद आज ये इसके साथ मैंने दोनों वीडियो मर्ज किए हैं, एक मेरे ग्रैंड राइडर का और कंपनी जो हाई राइडर का देती है, वैल्यू इसमें है।
Okay मेरी okay okay
फिफ्टी टू थाउजेंड रुपीज़ के आपको एलॉय व्हील 18 इंचेस के पड़ रहे हैं, उससे महंगे तो 17 इंच दे रही है टोयोटा, जिसमें कोई मतलब नहीं है। तो आप अपग्रेड कीजिए, लुक देखिए। और मैंने पिछले वीडियो में भी बोला था, जो हाई राइडर और ग्रैंड विटारा जिस प्लेटफॉर्म में है, एक्चुअल में 18 इंचेस ही सबसे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब 17 इंच भी है ना, छोटे-छोटे लगते हैं।
छोटे छोटे लग
अभी आप ही दोनों वीडियो मैंने साथ में डाले, अभी आप लोग ही देखिए और आप लोग ही कमेंट करना। Thank you Rohit, thank you so much.
thank you thank you so much.
एक हमारा ये शॉर्ट वीडियो Toyota HYRYDER का आपको किस तरीके से लगा है और ऐसे शॉर्ट वीडियो मैं बनाया करूं या नहीं वो भी आप बताया करें। धूम धड़ाके के तो मेरे काफ़ी सारे वीडियोस हैं। अगर एक एस्थेटिक लुक चाहिए, एस्थेटिक लुक में एक अच्छे एलॉय व्हील चाहिए, एक अच्छी फिल्म चाहिए, एक लग्जूरियस इंटीरियर चाहिए, तो आज एक शॉर्ट वीडियो आप लोगों तक मैंने प्रेजेंट किया है। Drive safely and thank you friends once again.